Hello friends, welcome to Tech Zilla channel. आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ विंडोज़ पीसी में फोल्डर डिलीट करते वक्त अगर आप इस एरर को फेस कर रहे हो, not find this item, could not find this item, तो इस एरर को कैसे फिक्स करते हैं, इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करते हो, हम आज के वीडियो में देखेंगे। आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं, अगर मैं इस फोल्डर को डिलीट करूँगा तो एरर शो हो रहा है, item not found, could not find this item. अगर आप भी इस एरर को फेस कर रहे हैं तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करते हो हम आज के वीडियो में देखेंगे। सबसे पहले आपको स्टार्ट मेन्यू प्रेस करना है, उसके बाद यहाँ पे आपको टैप करना है WinRAR। यहाँ पे देखिए इसको ओपन करना है। इसको ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है डेस्कटॉप। यहाँ पे देखिए डेस्कटॉप, इसको ओपन करना है। उसके बाद आपको उस फोल्डर को सेलेक्ट करना है। फोल्डर को सेलेक्ट करने के बाद आपको शिफ्ट डिलीट प्रेस करना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, are you sure you want to delete, उसके बाद आपको येस पे क्लिक करना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं वो फोल्डर डिलीट हो चुका है। तो आप इस तरह से could not find folder को डिलीट कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ छोटा सा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें tech zilla चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।